Hi friends, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम डोंट बुली मी का लास्ट पार्ट देखते हैं। तो चलिए, हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि विंग की, वांगजी और विंग की मैरिज हो जाती है और दोनों एक हॉट नाइट स्पेंड करते हैं। अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं। विंग की आंखें पहले खुलती हैं, वो वांगजी की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है। वो वांगजी के फोरहेड पर और उसके लिप्स पर एक किस करता है और धीरे से बेड से उठने की कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही वो उठने वाला होता है उसे अपनी बॉडी में बहुत तेज दर्द होता है। वो बहुत तेज चिल्लाता है, आ! विंग वांगजी की आवाज़ सुन, विंग की आवाज़ सुनकर वांगजी जल्दी से उठता है। वो विंग की तरफ देखता है और विंग से पूछता है, विंग क्या हुआ? विंग वांगजी की तरफ देखता है और कहता है, गगा मुझे मेरी पूरी बॉडी में बहुत दर्द हो रहा है। हाँ, अब पता नहीं, देखो आपने क्या किया, मुझसे उठा भी नहीं जा रहा। आप सच में गग्गा बीस्ट हो। वांगजी विंग की तरफ देखता है और इसे अपनी बाहों में भर लेता है। वो उसके लिप्स पे किस करता है और कहता है, विंग बस थोड़ी देर, थोड़ी देर में ये सही हो जाएगा। विंग गुस्से में कहता है, गग्गा दूर रहो आप मुझसे, आपको पता है मुझे वॉशरूम जाना था पर मुझसे तो उठा भी नहीं जा रहा। वांगजी विंग को अपनी बाहों में भरकर एक स्माइल करता है। तभी वांगजी बेड से उठता है और विंग को अपनी बाहों में भर लेता है। वो विंग को बाहों में भरकर वॉशरूम ले जाता है। वो विंग को बाथटब में बिठा देता है और <clears throat> विंग को थोड़ी देर ऐसे ही देखता है। वो अभी विंग के साथ टब में आ जाता है। विंग कहता है, गग्गा क्या कर रही हैं आप? तो वांगजी विंग को कहता है, कुछ नहीं। और वो विंग को अपनी तरफ खींच लेता है और उसे कहता है, मैं टब में <clears throat> तुम्हारे साथ बात लेने के लिए आया हूँ। वो अपनी विंग शर्मा जाता है, लेकिन वो झूठ का गुस्सा दिखाते हुए कहता है, दूर रहिए मुझसे, मैंने कहा ना। वांगजी एक स्माइल करता है और वांगजी कहता है, विंग ये फर्स्ट टाइम था इसलिए तुम्हें दर्द है, जब हम ये सब एवरी डे करेंगे ना तो तुम्हें बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। विंग कहता है, क्या? बिल्कुल नहीं काका, मैंने कहा ना आप मुझसे दूर रहना। वांगजी कहता है, विंग। विंग कहता है, बिल्कुल नहीं, एवरी डे। तो वांगजी कहता है, हाँ एवरी डे मीन्स एवरी डे, फिर तुम्हें दर्द भी नहीं होगा। विंग वांग विंग तो पूरा शर्मा जाता है। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखें करके वांगजी को देखने लगता है। तभी वांगजी विंग के फेस को पकड़ता है और उसे अपनी तरफ कर लेता है। वो विंग को किस करने लगता है। पहले वो विंग को बहुत सॉफ्ट किस कर रहा था, लेकिन धीरे धीरे उसका किस बहुत हॉट होता जाता है। धीरे धीरे विंग भी वांगजी की किस को रिस्पॉन्ड करने लगता है। दोनों एक दूसरे को हॉट और डीप किस कर रहे थे। दोनों एक दूसरे के लिप्स को सक लिक कर रहे थे।
विंग की पूरी बॉडी धीरे धीरे हॉट होने लगती है। वांग जी विंग की पूरी बॉडी पे अपने हाथ फिराने लगता है। वह धीरे धीरे विंग को बहुत अच्छा लग रहा था। विंग वांग जी अब उसके लोअर पार्ट को पकड़ लेता है और धीरे धीरे अपने हाथों से उसे मूव करने लगता है। पहले तो वांग विंग वांग जी को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वांग जी के टच से विंग मौन करने लगता है। वांग जी विंग का मौन सुनता है तो वह एक स्माइल करता है। वह विंग को खींच लेता है, अपने अपनी लैब में खींच लेता है और उससे ईगरली किस करने लगता है। विंग और वांग जी दोनों को एक बहुत ही डीप और हॉट किस कर रहे थे। धीरे धीरे वांग जी विंग के अंदर खुद को इंसर्ट करने लगता है। बेचारा विंग, उसे तो पहले बहुत दर्द होता है, लेकिन थोड़ी देर में ही विंग को प्लेजर मिलने लगता है। विंग बुरी तरह से मौन कर रहा था, उसे इतना प्लेजर मिल रहा था। वांग जी एक स्माइल करता है, धीरे धीरे वो अपनी स्पीड बढ़ा देता है। पानी की वजह से उसमें से एक अलग साउंड आ रहा था। विंग उस साउंड को सुनता है तो उसे हंसी आने लगती है। वांग जी उसकी तरफ देखता है। विंग विंग की आंखों से आंसू आ रहे थे क्योंकि उसे थोड़ा दर्द भी हो रहा था और उसे प्लेजर भी मिल रहा था, लेकिन उस पानी की आवाज़ों को सुनकर उसे हंसना भी आ रहा था। तभी वांग जी खुद को रोक देता है और वो विंग से कहता है, विंग क्या हुआ, तुम हंस क्यों रहे हो? तो वो वांग जी की तरफ देखता है और कहता है, गगा ये साउंड आपने सुना? वांग जी कहता है कौन सा साउंड? तो विंग कहता है वही जो पानी से आता है, ऐसा कहता है और जोर जोर से हंसने लगता है। जब वांग जी को ये पता चलता है तो वांग जी और विंग दोनों जोर जोर से हंसने लगते हैं। थोड़ी देर में दोनों खुद को उस टब में ही रिलीज कर देते हैं। वांग जी विंग को अच्छे से क्लीन करता है। दोनों एक अच्छा सा शाल लेते हैं। वांग जी विंग को बाहर लाता है, उसे अच्छे से कपड़े पहनाता है और विंग को <clears throat> फोरहेड पे किस करता है और उसे बेड पे लिटा देता है। वह विंग वह भी रेडी होता है और विंग से कहता है तुम यही रेस्ट करो, मैं अभी आता हूँ। वह नीचे जाता है, वह किचन में जाता है। वहाँ मैडम लेन किचन में ब्रेकफास्ट रेडी कर रही थी। वांग जी अपनी मॉम को देखता है और एक स्माइल करता है और अपनी मॉम से गुड मॉर्निंग कहता है। उसकी मॉम भी उसे देखती हैं और स्माइल करती हैं। वो भी वांग जी को गुड मॉर्निंग कहती हैं। वांग जी अपनी मॉम से कहता है, मॉम क्या ब्रेकफास्ट रेडी है? तो उसकी मॉम कहती है हाँ वांग जी। वांग जी अपनी मॉम से कहता है, मॉम एक ट्रे में ब्रेकफास्ट लगा दीजिए, विंग रेस्ट कर रहा है, मैं उसे कमरे में ही ब्रेकफास्ट खिला दूंगा। उसकी मॉम एक स्माइल करती हैं और ओके कहती हैं। वो एक ट्रे में वांग जी और विंग दोनों के लिए ब्रेकफास्ट लगाती हैं। वांग जी वो ट्रे लेता है और अपने कमरे में आ जाता है। वो विंग के पास आता है और विंग के पास आके बैठ जाता है। वह विंग को अपने हाथों से ब्रेकफास्ट कराता है।
विंग वांग जी के हाथों से ब्रेकफास्ट खा रहा था और स्माइल कर रहा था। फिर वांग जी भी अपना ब्रेकफास्ट कर फिनिश करता है और वो विंग को एक मेडिसिन देता है। वो विंग से कहता है, ये मेडिसिन खा लो, इसे खा लोगे तो थोड़ी देर में तुम्हारा पेन सही हो जाएगा। विंग वो मेडिसिन खा लेता है। वांग जी विंग को आराम से लिटा देता है और वह उसके फोरहेड पे किस करता है। फिर वह विंग को लिटाने के बाद अपनी ऑफिस का काम था, जो काम पेंडिंग था, उसे करने चला जाता है। अब हम सीधा तीन साल बाद का सीन देखते हैं। विंग का कॉलेज पूरा हो चुका है। विंग वांग जी के साथ वांग वांग जी के साथ ही उसके ऑफिस में काम करता है, क्योंकि वांग जी विंग के खुद से बिल्कुल भी दूर नहीं जाने दे सकता। पहले विंग आर्ट की पढ़ाई करने के लिए बाहर जाना चाहता था, लेकिन वांग जी वांग जी तो विंग से एक, एक मिनट भी दूर नहीं रह सकता, इसलिए उसने वांग जी से बिल्कुल मना कर दिया कि वो वांग विंग, विंग को अपने से दूर नहीं जाने देगा। फिर बेचारा विंग भी क्या करता, वो वह भी नहीं गया। अब विंग वांग जी के उसकी ऑफिस में हेल्प करता है। वांग जी विंग से बहुत प्यार करता है। सिचेन और जियांग चेंग दोनों बहुत खुश हैं। उनको भी जियांग चेंग और सिचेन को भी एक बच्चा हो चुका है जिसका नाम लैनजिंगी है। अब हम देखें देखते हैं सभी लोग दोपहर में बैठ के लंच कर रहे थे। तभी विंग को कुछ अलग सा फील होने लगता है। उसका मन बहुत खराब हो रहा था। वो जल्दी से उठता है और वॉशरूम की तरफ भागता है। सभी बहुत डर जाते हैं। वांग जी विंग को आवाज़ लगाता है, लेकिन विंग नहीं सुनता और वो सीधा अपने रूम में भाग के जाता है। वो वॉशरूम में जाता है और वॉमिटिंग करने दे लगता है। वांग जी भी दौड़कर पीछे जल्दी से वांग जी विंग के पास आता है। वो विंग को ऐसे देखता है तो एक पल के लिए वो घबरा जाता है। वो विंग से पूछता है, विंग क्या हुआ है तुम्हें? विंग वांग तो बेचारा उसकी हालत तो बहुत ख़राब थी। वांग जी उसकी पीठ को पीछे से सहला रहा था। वो वांग जी तब वो विंग को देखता है और विंग से पूछता है, विंग क्या हुआ है तुम्हें? तो विंग कहता है, गग्गा कुछ नहीं, लगता है शायद मैंने कुछ उल्टा सीधा खा लिया था, इसलिए मेरा मन बहुत अजीब सा हो रहा था, शायद इसीलिए मुझे वॉमिटिंग हो गई है। विंग वांग वांग जी विंग को देख रहा था। वो विंग को ऐसे देखता है और बहुत परेशान हो जाता है। वो विंग को अपनी बाहों में भरता है और जल्दी से उसे बेड पर लिटा देता है। वो अपने डॉ-, फैमिली डॉक्टर को कॉल करता है। थोड़ी देर में डॉक्टर वहाँ आ जाते हैं। सब लोग बाहर थे। वांग जी मैडम लैन को तो समझ में आ गया था, वो स्माइल किए जा रही थी। वांग जी अपनी मोम से कहता है, मोम विंग की तबीयत खराब है और आप स्माइल कर रही हैं। मैडम लैन कहती हैं, हाँ थोड़ी देर बाद देखना तुम भी स्माइल करोगे। तभी डॉक्टर विंग को चेक कर रहा था। वो विंग को चेक करने के बाद बाहर आता है। वो वांग जी को देखता है और स्माइल करता है। वांग जी डॉक्टर से पूछता है, डॉक्टर क्या हुआ है विंग को?
तभी डॉक्टर वांग जी से कहता है, मिस्टर वांग जी आप फादर बनने वाले हैं। वांग जी ये सुनता है तो वो तो खुशी से पागल हो जाता है। वो इतना खुश था कि वो जल्दी से दौड़ के विंग के पास जाता है और विंग को हग कर लेता है। वो विंग के फेस पे, आइज पे, चिक्स पे चारों तरफ किस करने लगता है। वो विंग से कहता है, विंग तुम जानते हो हम पेरेंट्स बनने वाले हैं। विंग शर्मा जाता है और वांग जी को हग कर लेता है। तभी सब लैन लैन फैमिली और जियांग फैमिली अंदर आ जाती है। सभी वांग जी और विंग को कंग्रेट्स करने लगते हैं। सिचेन वांग जी से कहता है, वांग जी अब तुम्हें विंग का बहुत अच्छे से ख्याल रखना होगा। तभी जिंगी आ जाता है। जिंगी जिंगी कहता है, क्या हुआ है विंग अंकल को? तो सब लोग कहते हैं, देखना तुम्हारा कुछ दिन बाद एक छोटा भाई या बहन आने वाली है। जिंगी इतना खुश हो जाता है, वो जल्दी से विंग को जाके हक कर लेता है और कहता है, मुझे तो सिस्टर चाहिए। सभी हंसने लगते हैं। तभी सिचेन वांग जी से कहते हैं, वांग जी ये बहुत सेंसिटिव टाइम होता है, तुम्हें वांग जी का विंग का बहुत अच्छे से ख्याल रखना होगा, समझे तुम? वांग जी हूँ कह देता है। सभी लोग बहुत खुश थे। धीरे धीरे विंग का टाइम बढ़ने लगता है। अब विंग को बहुत मूड स्विंग भी हो रहे थे। बेचारा वांग जी तो विंग की इन, इन हरकतों की वजह से बहुत परेशान हो गया था। विंग के मूड स्विंग इतने थे, वो कभी भी किसी भी चीज़ की डिमांड कर देता था। बेचारा वांग जी वो क्या करे, उसे तो कुछ भी समझ नहीं आता। लेकिन वो विंग से इतना प्यार करता था, इतना प्यार कि वो कभी भी विंग को किसी चीज़ के लिए मना नहीं करता। विंग अगर आधी रात को आइसक्रीम खाने की भी जिद करता ना, तो बेचारा वांग जी आधी रात को ही बाहर जाता और उसके लिए आइसक्रीम लेके आता था। अब धीरे धीरे टाइम बीतने लगता है। फाइनली नाइन मंथ हो जाते हैं और विंग की डिलीवरी का टाइम हो जाता है। अचानक से एक दिन विंग और वांगजी दोनों रूम में बैठे थे। तभी विंग को बहुत तेज दर्द होने लगता है। विंग जोर जोर से चिल्लाता है। वांगजी जल्दी से उठता है और विंग को अपनी बाहों में भरता है और अपनी मॉम को आवाज़ लगाता है। वो सब लोग विंग को लेकर हॉस्पिटल जाते हैं। वांगजी विंग का चिल्लाना सुन रहा था। वो अब इतना टेंशन में आ जाता है। पेन में विंग था लेकिन दर्द वांगजी को हो रहा था। सब लोग वांगजी को देख के हंसने लगते हैं। तभी जियांग चेंग कहता है, तो तुम डिलीवरी तुम थोड़ी ना करने वाले हो जो तुम्हारी हालत ऐसी है। जी वो वांगजी जियांग चेंग की तरफ गुस्से से देखता है और बोलता है, तुम अपना मुंह बंद करो, तुम देख रहे हो ना विंग को कितना पेन हो रहा है। तो जियांग चेंग कहता है, सिचेन को भी इतना ही हुआ था, समझे तुम, ऐसा कहता है और एक स्माइल करता है। सभी लोग कहते हैं, तुम दोनों लड़ना बंद करो, तुम दोनों कब बड़े होंगे पता नहीं, इस टाइम पे भी तुम दोनों को झगड़ा सूझ रहा है। जियांग चेंग कहता मैं तुझे समझा रहा हूँ, मैं कब झगड़ा कर रहा हूँ।
सभी लोग हंसने लगते हैं। तभी थोड़ी देर बाद डॉक्टर बाहर आती है और एक क्यूट सा अल्फ़ा बॉय उनके हाथ में होता है। वो वांग जी से कहती हैं, वांग जी जल्दी दौड़ के डॉक्टर के पास जाता है। वो डॉक्टर से पूछता है, डॉक्टर we, wing कैसा है? तो डॉक्टर कहती हैं, विंग अच्छा है, वो बिल्कुल अच्छा है, लेकिन उन्हें अभी होश नहीं आया है, थोड़ी देर में आएगा। ऐसा कह के वो बच्चे को वांग जी के हाथ में दे देती हैं। वांग जी जब उस बेबी को अपने हाथ में लेता है तो उसकी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं। वो वो इतना क्यूट, इतना क्यूट एक अल्फ़ा बॉय था। सब लोग उसे देखते हैं और देखते ही रह जाते हैं। सब लोग बारी बारी उसे अपनी बाहों में लेते हैं, लेकिन वे वांग जी उसका तो पूरा ध्यान विंग पर था। वो बच्चे को मैं अपनी मॉम को देता है और जल्दी से विंग के पास आता है। विंग अभी बेहोश था। वांग जी बस विंग को देखे जा रहा था। वो बार बार नर्स से पूछ रहा था, डॉक्टर विंग को कब होश आएगा? तभी वो डॉक्टर कहती है, थोड़ी देर में आ जाएगा मिस्टर लैन, आप इतना परेशान मत होइए, वो बच्चे को डिलीवरी टाइम पे थोड़ा थक गए हैं, इसलिए उन रेस्ट की बहुत ज़रूरत है। पर वांग जी वांग जी को बहुत घबराहट हो रही थी। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं। वांग जी विंग के पास ही बैठा था। तभी धीरे धीरे विंग अपनी आंखें खोलता है और वो अपने पास वांग जी को देखता है। वो वांग जी को देख के एक स्माइल करता है और वांग जी से कहता है, गग्गा हाँ हाँ हमारा बे, बे, बेबी। तभी वांग जी कहता है, तुमने एक बॉय को जन्म दिया है, पता है विंग, वो बहुत क्यूट है तुम्हारे जैसा। ऐसा कहता है। तभी नर्स बच्चे को लेके अंदर आती है। विंग जैसे ही अपने बेबी को अपने हाथ में लेता है, उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। वो वांग जी से कहता है, गग्गा हमारा बच्चा, ऐसा कहता है। और तभी वांग जी वहाँ से उठता है और विंग और अपने बेबी को हक कर लेता है। अब हम कुछ दिन बाद का सीन देखते हैं। अब सिक्स विंग और वांग जी का बच्चा सिक्स मंथ का हो चुका था। सभी बहुत खुश थे। वांग जी और विंग एक दिन अपने रूम में होते हैं। वांग जी विंग से कहता है, विंग तुम खुश हो ना? वो विंग वांग विंग कहता है, हाँ गग्गा मैं बहुत खुश हूँ, ऐसा कहता है। और वांग जी विंग की लिप्स पे किस करने लगता है। दोनों एक दूसरे को बहुत ही डीप और पैशनेट किस कर रहे थे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा फैन फिक्शन यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको ये फैन फिक्शन पसंद आया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Bye bye, take care.